जैमातादी वैश्णोदेवी से जुड़ी हर लेटेस जनकरी जानने के लिए सब्सक्राइब करें डेवोशनल पॉइंट और बैल आइकन भी जरूर दबाएं जैमातादीकराद भग्धवी श्रीमातेश्णोदेवी यातपर अप्रेल महिने में नवरात्री के समय दर्शन करने के लिए आ रहे हैं और आपके पास कोई भी होटल की बुकिंग नहीं है ना तो यात्रपर ना ही कट्रा में तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है तो अप्रेल महिने में नवरात्री के समय दर्शन करने के लिए आ रहे हैं तो क्या आपको कट्रा में होटल पहले ही बुक कर लेना चाहिए और अगर हा तो उसका क्या करन होने वाला है आप भक्तों को बता देना चाहता हूँ श्रीमातेश्नदवी यातपर आम तोर पर 30-50,000 भक्तों की भी रोजना आती है परन्तु जब हम बात करें किसी खास अफसर की या दिन की जैसे की मातरानी के पवित्र नवरात्रे इससे खास अफसर क्या ही हो सकता है मातरानी की यात श्रधालू सोचते हैं मातरानी की यातपर आने के लिए इसलिए श्रीमातेश्नदवी यातपर आने वाले भक्तों की संख्या नवरात्रों में लाखों श्रधालू को प्रति दिन पात कर जाती हैं जिसकी वज़े से कट्रा में आने वाले श्रधालू जो होटल लेना चाहत काफ़ी खोटल मिलते हैं ऐसे में मेरा भक्तों के लिए सुझाव रहे का कोशिश करें आप ओनलाइन पहले ही बुकिंग करकर हैं होटल की कट्रा के लिए भी जिससे कि आप भक्तों को परेशानी कम से कम हो अभी दिमा के बात कर लेते हैं यात्र पर जाने के लिए आपको चा जानकारी पसंद आ रही है तो जैनल को सब्सक्राइब करना ना मुलिए वीडियो को भग्तों के साथ शेर करना ना मुलिए साथ यह भी बताना ना मुलिए आप यात्रा पर कप चाने वाले हैं अब इजिमा के बढ़ते बात कर लेते हैं काफी मुख्य जानकारी के बारे में जो की होने वाले RFID कार्ड से जूरी क्या आपको श्रीमादेशनदवी यात्रा करने के लिए RFID कार लेना अनिवारी होगा यह काफी बड़ा प्रिशन होता है अगर लेना चाहिए तो क्या हम इसे ओनलाइन भी ले सकते हैं इसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं आप आने के लिए भगतों को ओफवाइन ही यानि के खुद ही कट्रा या जमू आना होता है जहां से उन्हें जगा जगा से RFID कार्ड मिल जाता है RFID कार्ड दरसल एक ऐसा प्लास्टिक का कार्ड होता है जो कि श्राइन बोर्ड द्वारा तो आपको निशुल्क दिया जाता है य जैसे कि आप बात करें जम्मू रेल्वे स्टेशन के पास में जम्मू एरपोर्ट पर कट्रा रेल्वे स्टेशन पर कट्रा चोक पर साती साथ आपको तारकोट मार्क पर भी इसका काउंटर मिल जाएगा और अंत में आपको कट्रा हेली पैट पर भी RFID काउंटर मिल जाए यानि कि 50,000 प्रति दिन को पार कर जाती है ऐसे में श्राइन बोर्ड यात्रा पर कट्रा से ही रोक लगा देता है यानि कि कट्रा में अगर आप होते भी हैं तब भी आपको यात्रा पर जाने की अनुमती नहीं दी जाती ऐसे में आप भक्तों के पास अगर RFID कार्ड होगा य इस से जाककर आप पहली अपनी यात्रा पर्ची बुक कर लें इसे सबसे बड़ा फाइदा क्लसप्रा अगर श्राइन बाइई- जाता है और वर्म HOL यर्थ नहीं जाएगा साथी साथ जिस प्लैनिंग के तहट आप यात्तर पर आएंगे आप बहुत ही राम से यात्तरा भी कर पाएंगे अब वीडियों मागी बड़ते बात कर लेते हैं अगर आप श्रीमा तरिशनद्र वी यात्तर पर जाते हैं तो क्या आपको रुखने की विवस्ता बहुत ही ना के बराबर है प्राइवेट होटल तो याता पर नहीं होते हैं सिर्फ और सिफ आपको शाइन बोर्ड के ही होटल या फिर शाइन बोर्ड की डोर्मेटरी रूम ही देखने के लिए मिलते हैं जिसकी बुकिंग सिर्फ और सिफ आप शाइन बोर्ड की की booking मिल पाए online चाहें तो आप चेक भी कर सकते हैं अब ऐसे में आप कर क्या सकते हैं अगर आप या तब पर रुखना चाहते हैं तो यात्र पर आपको रुखने के लिए निशुलक धरमशाला की सुविधा मिल जाती है जो कि आपको मिल जाती है भवन पर साथी अर्दकवारी मंदी परिसर पर ऐसे में आपको शाम को 5-6 बजे तक कैसे भी करके भवन या अर्दकवारी पर पहुशना होगा तब ही जाकर आपको धरमशाला में रुखने की व्यवस्था मिल सकती हैं अगर आप उससे जादा लेट हो जाते हैं तो आपको धरमशाला में भी रुखने की जगा नहीं मिल पाएगी क्योंकि भक्तु की संग्या बहुत जादा होती है इसलिए मेरा भक्तु के लिए यही सुझाव रहेगा अगर आप रुखने का बन बना रहे हैं यात्रप पर तो धरमशाला में रुखने के लिए शाम 5-6 बजे तक पोच जाएं अन्यता आप चाह करें कमेंट में बताना ना भूलें आप यात्रा करने के लिए कब जाने वाले हैं वहीं वीडियो मागे बढ़ते ही बात करने वाले हैं अगर आप श्रीमातेश्णद्यवी यात्रपर नवरात्रे के समय दर्शन करने के लिए आते हैं तो क्या आपको व्रत का खाना मिल जा है ऐसे में भक्त यात्रा तो करते हैं कठें पर इक्ष्रम करते हैं पर उन्तु परिशानी तब बढ़ जाती है जब भढ़ ना मिले वरत का तो कैसा होका बात कर लिए इस बारे में सबसे पहले तो आप भक्तों को बता दूं फ्री मादैश्णदवी यातापर आपको जगा ज होटल भी मिल जाते हैं और कुछ सरकारी होटल मिलते हैं जो कि श्राइन वोर्ट द्वारा चलाया चाते हैं पूरी ही यह आतब पर आपको कोई परिशानी खाने को लेकर तो नहीं होगी जगा-जगा आपको फल-फूरूट की सुविधा भी मिल जाती है जगा-जगा आपको जगा जगा वरत का खाना बहुती सस्ते दरों पर देखने के लिए मिलेगा जो कि देसी घी से निर्मित होता है। जो कि कहीं न कहीं अपना आप में बहुती बड़ी बात है क्योंकि तीन साड़ीन हजार फीट की उचाई पर अगर आपको देसी घी से निर्मित खाना मिल रहा है वो भी किफाईती रेट पर जो कि शाइंग बूर्ड आपको मोहिया करा रहा है तो मुझे लगता है इस से अच कुछ भी नहीं हो सकती तो आप निश्चिंध होकर श्रीमा तैश्णदवी यात्त पर कभी भी नवरात्री के समय भी जा सकते हैं आपका व्रत होता है तो आपको बहुत अच्छे से खाना मिल जाएगा आपको किसी तरीकी कोई भी परिशानी नहीं होगी अब वीडियो मां तरहनी के भवन पर आपको दर्शन करने में डेर से दो घंटे से लेकर तीन घंटे तक का भी समय लग सकता है यह मैं क्यों बता रहा हूं कि भवन पर आपको काफी भीड देखने के लिए मिलती है आम तोर पर दिखा जाता है कि यात्ता पर जब भीड बढ़ जाती है तो द दर्शन कर पाएंगे बात करें अर्दकौरी मंदी परीसर की यानि के गरजून कुफा की तो आप भगतों बता देना चाहतों वहां पर आपको दो से धाई दिन तक की मिनिमम वेटिंग देखने के लिए मिलेगी यानि कि आपको अगर अपना नमबर लगाना है अर्दकौर मंदी परीसर के लिए दर्शन करने के लिए आपको पहले कोई भी बुकिंग करने की प्रक्रिया नहीं देखने के लिए मिलती है यानि कि खुद आपको वहाँ पर जाना होगा ओफ्लाइन परची लेनी होगी तब कहीं जाकरी आप दर्शन कर पाएंगे अंत में बात कर ले कर जाएं जिससे कि आपको कोई भी परिशानी ना हो तो उमीद करता हूं कि आप धग्त को मेर्द वा दिएगी जानकारी पसंद आईएगी और मैंने आपके सभी सवालों के जवाब भी दे दिये होंगे आशा करता हूं कि आप यात्रा करने के लिए जाएंगे तो आपको जुड़ी रोजाना ताजा तच्वीरे पिंजी दूपी दच्छन प्राप्त करना तो आप हम इस अगाम और फेस्बुक पर भी फोलो कर सकते हैं जिसका लिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन में साथ अपकी स्क्रीन पर भी मिल जाएगा तो मिलते हैं एंगली वीडियो में तब तब कि लिए जामा तादिव